हेलो एन नमस्ते आप सभी का स्वागत है हमारी आज की प्रड़क्ट प्रेजेशन में हमारे आज की प्रेजेशन है आटमी के मिल्क थेसल एक न्यूट्रसोटिकल सप्लिमेंट है जो आपके लिवर को हेल्धी रहने में सपोर्ट करका है लिवर हमारे शरीर का एक बहुत ही है और इससे होने वाली ध्रकाइए इसमिव डिजीज भी यानि के लिवर डिजीजज महीं को प्रिकाइए अगर हम आकड़ों पे निज़र ढाले में दुनिया भर में लेवर से वने वाली मोटे अगर वेकि तो हर पंच में जो है पुबे बड़ा बार एक है अगर हम इंड भार्पियर किसी ना किसी लिवर या उससे रिलेटेड डिजीज से रस्त है, याने कि कोई ना कोई उनको प्राब्लम है, याने कि टोटल 40% इंडियन्स लिवर या उससे रिलेटेड इशुज है उनको, जो कि बहुत ही बड़ा आकड़ा है, बट चलिए हम इसी के साथ आगे अगर, तो देखते हैं लिवर क्या है पहले, और लिवर हमारे लिए इतना इंपोर्टन्ट क्यों है, वेल, लिवर हमारे पूरे शरीर का सबसे अंदरोनी बड़ा मुख्य अंग है, जो हमारे शरीर में हमें जिन्दा रखने के लिए बहुत ही प्रमुक मेटबॉलिक फॉं यह हमें ध्यान डखना है कि हमारे लिवर हेंदी रहें, वेल, लिवर की एक खासियत है, वो यह है कि वो खुद को रिजेनरेट कर सकता है, यारने कि अगर इसमें कुछ प्रॉब्लम होई तो यह अपने आप ठीक कर सकता है, पर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो तो नहीं कर सकते हैं, वेल, हम लिवर की बात करी रहें, तो देखती हैं कि इसके क्या-क्या इंपॉर्टन्ट फंक्शन से, लिवर जो है हमारे बोड़ी में जो भी हम खाते हैं, वो पचाने के बाद सबसे पहले लिवर में जाता है, यानि कि इन जो भी खाया पिया है, वो हमारे पेट को इस फॉर्म में चेंज करता है, यानि कि मेटागोलाइज करता है, ताकि हमारा शरीर उसे अच्छे से यूज कर सकी, यानि कि लिवर का सबसे पहला फंक्शन है, मेटाबॉलिक फंक्शन, प्लस उसका दूसरा जो इंपॉर्टन फंक्शन है, वो है संथिस्स करना, आप यूज होता है, सबसे इंपॉर्टन जो एक पार्ट है वो है प्रोटीन, प्रोटीन हमारे शरीर में बहुत ही तरह के मसल्स बनाने में हेल्प करता है, यानिक, ज़ो हमारी मास पेशिया है हमारे प्रोटीन, हर्मोन और एंजाइम्स जैसी चीज़ों को संथेस्टैस करने मे हेल्प करता है आप जानते ही है कि हॉर्मोन्ज और एंज़ाइम्स भी हमारे लिए कि इतने जरूरी है जो कि वो हमारे हमें जिन्दा रहने में जो प्रोसेस हमारे बॉड़ी में होते हैं उन सबका एक मुठ्छ जरिया है ताकि वो सही से हो सके यह था हमारा दूसरा इंपॉर्टेंट लिवर का फंक्शन जो था संथिस करेंगा इसे के साथ हम बढ़ते हैं तीसरे इंपॉर्टेंट फंक्शन जो है सिक्रीटरी फंक्शन Security function का मतलब भी है कि हम जो खाते पीते हैं, वो खाना हमारे पेट में पच्छता है, राइट, वही खाने पीने में एक चीज होती है, वो है fat, और fat को जो पचाने में सबसे important role play करता है, वो है एक तरह का पदार्थ जो कि bile कहलाता है, और हमारा अनलिवर, bile को secrete करने में help करता है तो ये था इसका कीसरा important function यानि की bile secretion, जो हमारे शरीर में fat को पचाने में help करता है, नेक्स्ट फंक्शन जो है, वो है detoxification, हमारे शरीर में ऐसे बहुत सरे processes होते हैं, जिसमें side में bipoduct बनते हैं, और ये bipoduct toxins भी होते हैं, जो हमारे शरीर को युकसान पहुचाता है, और इन toxins को हमारे शरीर से निकालना बहुत ही जरूरी होता है, ऐसे में liver बहुत ही एक तरह का important role play कर रहा है, यानि की on toxins को शरीर से बहार निकालने में help करना या पर उसको नेश्ट करना, तो liver का next important function है, यानि की detoxification, यानि की toxic जो भी पदाल्थ बन रहे हैं, उसको नेश्ट करना, सा इन अपर किसी समय पे दावाईयां तो खाते ही हैं, या अधिकेशन चोटी है, ये medicines भी हमारे शरीर में जाकी कई बार स्टाइट यानि की बाइपोड़क बनाती हैं, इन तॉक्सिंस को भी शरीर से निकालना बहुत ही इंपोर्टन रोता है, और हैसे में liver इन टॉक्सिपा बाइकर्ण में हेल्प करता है, नेक्स्ट फंक्शन जो है निवर का वो है स्टोरेज, वेल, हम सब जो खाना खाते हैं, वो क्यों खाते हैं, ताकि हमारी वोड़ी को निक्रिशन बिल सके, एनर्जी मिल सके, बट ऐसा समय भी होता है, जब हम खाना नहीं खा रहे हो, पर हमा ग्लाइकोजेन, ये सारे चीजी हमारे लिवर स्टोर करने में हेल्प करता है, ताकि जब हमारे शरीर को दर्वत हो, तो ये उसे पहचा सके, तो ये नेक्स्ट इंपॉर्टन रोल जो लिवर का है, वो है स्टोरेज, तो ये जो मैंने अभी आपको बताई, ये सारे रोल्स सबी प्रसस को, अच्छे से कर सके, इसकी जरूरी है कि लिवर हेल्दी रहे, पर क्या होगा अगर लिवर हेल्दी नहीं है तो, हमें कैसे पता चलेगा कि लिवर में प्रॉब्लम है, वेल, हमारा जो शरीर है, ऐसी कई तरह की लक्षन हमें दिखाता है, जिससे हमें पता चल हमारा शेरीर में बताता है कि हमारा लिवर अनहेल्थी है। साथी साथ आपके अगर पैरों में या बॉडी में स्वेलिंग रहती है। यह भी एक लक्षण है लिवर की अनहेल्थी होने है। इसके अलावा बिन वजे वजन बढ़ जाना या घट जाना सबसे कॉमन है कि वजन बिना वजे किसी का वजन घटता है यानि उसका लिवर अनहेल्थी है। भोग नहीं लगना, बॉमटिंग जैसा फील होना, यह सारे एक तरह की लक्षण है अनहेल्थी लिवर। अगर आपको भी इस तरह की लक्षण दिखाई देते हैं यानि कि जादा तर एक दोनी कई त अनहेल्थी होने के कई रीजन्स हो सकते हैं, जैसे कि शुगर का बढ़ा हुआ होना, बीपी का बढ़ा हुआ होना, हद से जादा मोतापा होना, प्लस साथी साथ अगर आपका लिपिड प्रॉपाईल बिगड़ा हुआ है, यह सभी कॉमन पॉसे हैं, इवन कई तरह की दव सबसे कॉमन अगर रीजन देखा जाएं इंडियन्स में वह है मेटबॉलिक रीजन, वेल, मेटबॉलिक रीजन का मतलब यह है कि अगर आपकी लाइस्टाइल अनहल्थी है, आप थाप ही सही से नहीं रहें या फिर आपकी खाने में बहुत ही हाई कैलरी वाला कूड है, या दीरे-दीरे बिगड के सबसे पहली स्टीज जो है, वह है प्लाइटी लिवर उसमें कन्वर्ट हो जाता है, जो कि mostly हमारे अनहल्थी नाइपस्टाइल के वज़े से होता है, याने कि अधिकतर अगर हम सही से खाते पीते नहीं है, सही से सोती नहीं है, इवन सही समय पे नह अगर हम इसमें ध्यान दे लिए जाने की अगर अपनी लाइट चैल नोर्मल कर दें लिवर हेल्दी हो सकता है बट अगर हम ध्यान नहीं दे लिवर पे तो यहीं कंडिशन और बुरी होती चली जाती है जाने की दूसरे स्टेजेस में कंवार्ट हो जाती है जैसे की फिवरोस लिवर और लिवर की ज्यानि हो सकता है जैनी की जो हमारा है वो रीजिन डेट नहीं हो पाती है अगर उसमें लिवर सीश बिड़ाओ पहुंच जाता है और इसी तरह की बिमारियों से कई और दूसरी बिमारियां हो सकती हैं, जैसे कि आपके cardiovascular disease होना, आपके kidney में असर पढ़ना, साथ आपके जो bones हैं, उससे related problems हो जाना, plus even brain से related problems होना, यह बहुत सारे common disease हैं, जो liver खराब होने की वज़ा से देरे-देरे हो सकती हैं, इसलिए जरूरी है कि आप ज्यान दे और initial stage में जब आपको पता चलता है कि आपका liver unhealthy है, तो आप उसे healthy बनाएं, याने कि सबसे common जो मैंने बताया वो है प्राटी लिवर वाली stage, जो कि सबसे पहली stage होती है, ऐसे में अगर आप healthy lifestyle follow करते हैं, तो आपका liver दोबारा healthy हो सकता है, क्योंकि जैसे मैंने शिरवात में बताया था, लिवर मे regenerate होने की कैपसिक ही है, याने कि अगर थोड़ा उसमें कुछ problem आती है, तो healthy lifestyle के जर्मी को दुबारा regenerate कर सकता है, इसके लिए कुछ चीजों का आपको ध्यान देना बहुत ज़रूरी है, सबसे पहले उसमें क्या चीज़े नहीं करने चाहिए, इस पर ध्यान दे, याने कि आपको हाइ कैलोरी वाला उ سमय नहीं खाना है, आपको के खाने पीने में आपको शुगर को कम कर नहीं है, और alcohol और smoking को करना है, साथी साथ आपको जो रेगूलर बैसे पर स्ट्रेस आता है, तो आपको तरीकी निकालने है, ताकि आपको स्ट्रेस को मैंच कर सक्या, और साथ उसे साथ एक हेल्धी लाइश्टाइल जीनी, हेल्धी लाइशस्यल से मतलब है लिटल से मतलब है कि आपको अपने खाने में डायट при स्टेब्स ही जो अगर आप फॉलो करेंगी तो आपका लिवर दुबारा हेल्दी हो सकता है। पर इसी के साथ साथ एक बहुत ही इंपॉर्टन चीज है वो यह है कि आप लिवर को सपोर्ट करने वाले सप्लिमेंट ले सकते हैं। जिससे आपका लिवर बहुत की जल्दी नॉर्मल हो सकता है अगर वो पैटी लिवर है। वेल, मैंने आपसे पैटी लिवर की बात रहीट, बट इक पैटी लिवर क्या है? वेल, यह एक एससे स्टेज है जिसमें लिवर में बहुत सारा फ्ट डिपॉसित हो जाता है। और सबसे खास बात यह है कि किसी को पता नहीं चल पाता है। अंटी अल्निस आपका रूटीन चेक अप होता है उस में डिटेक्ट हो सकता है। आप और हम जैसे की खड़े हैं, अगर किसी को लिवर प्रॉब्लम है पिशियो स्टेज है तो पता नहीं लग पाएगा। यह सिफ एक डॉक्टर ही बता पाएगा वो भी डाइगनोसिस के बाद। इसलिए बहुत जरूरी है कि जब रेगुले डे टो डे लाइक में जी रहे हैं तो आप नहीं लाइस्टाइल में करें और हैंदी खाएं। और साथी साथ ऐसे सप्लीमेंट्स खाएं जो आपकी लिवर हेल्दी रहने में सपोर्ट करें। उसलिए अटमी लाए है एक में जो कि एक निट्रसोटीकल सप्लीमेंट्स है जो सपोर्ट करता है आपकी लिवर को हेल्दी रहने में। चलिए आप अमारे प्रोड़क्विश्ट की बात कर रहे हैं तो इसमें ऐसा क्या है जो आपको सपोर्ट करता है। वेल्ठीम मिल्च टिसल में रेग्स्ली हिसेदें कि अक Tempera में पॉढ़ा है उसका एकश्ट्राइट है याने व्याने की उसका अर्क है स्केल्णी ये जो पौधा है में दिधर इसके अंदर एक पदाथ है जलिमेरिन नाम तो सलिमेरिन इसके अंदर बहुत ही मात्रा में मिलता है जो की आपकी लिवर को हेल्धी रहने में हेल्ब करता है एसी कई सारी स्टेडीज ने जिसमें पाया गया है कि स्टिली मेरिंग में ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं जैसे की अंटी ऑक्सिदिन प्रॉपर्टी, एंटी वायरल प्रॉपर्टी, एंटी इंफ्रमेटरी प्रॉपर्टी, ये सारी प्रॉपर्टीज इस प्रॉपर्टीज तो यह जो पौधा है, मेरे के जल, यह कई समाने से लिवर और उससे रिलीटिव कोई ना कोई प्रॉब्रम्स में यूज किया जा रहा है, इवन ट्रडेशनली कई सारे उपचारों में इसका इस्तेमाल होता है, अगर लिवर की कोई प्रॉब्रम हो या फिर पॉईजन की वज में पहले भी यूज किया जाता है, इसी वज़े से इस पौधे पे रिसर्च की गई और पाया गया है, इसके अंदर जो सिल्मेरिंग है, इसके कई सारे फायदे हैं, जो आपको लिवर और से रिलेटिड प्रॉब्लम्स में सपोर्ट करते हैं, अगर आप रेगुलर्ली मिल यानि कि इंट्रमेशिन के वज़े से और बिमारी के वज़े से रिदेमेश हो रहा है, तो ऐसी में भी यह सपोर्ट करता है आपकी लिवर को घल्थी रहने में और इंप्रॉब्ल्स साथी साथ आपकी जो लिवर है वो आपके बोड़ी को डिटॉक्सिपाई कर गगा जैसे करता हों, और साथी साथ सपोर्ट करता है एसे कई सारी कंडिशिन्स में जिस में बहुत ही जंदी डेमेश हो चाहिए, अगर लिवर आपकी अधिवर्थी लैश्य तैल के वज़े से अफ्ट होता है, ऐसे में भी मेल्क खिसल आपके लिवर को सपोर्ट करता है दुबारा से अब लिये तो हमने बात की ब्रेक फीशलकी फायदों की चलिए देखते ही ऐसा इसे लेना कैसे है ताकि हम इसकी फायदा ले सकेंगे वैल आपको दिन में दो टैबलेट लेनी है एक दुपैर के खाने के साथ और एक रात के खाने के साथ इससे आप अपने हेल्दी खाने के सा अगर आप लेंगे, तो यह सपोर्ट करेगा आपके लिवर को हल्दी होता है। प्लस आती साथ, अगर आपको लगता है कि आपकी लाइब स्टाइल काफी अनहल्दी है, तो आपको मिल्गिसल लेना चाहिए। अगर आपको काफी बिजी लाइब स्टाइल है, आपको खाने का प्रॉपर टाइम नहीं मिल पाता, या फिर आप खाने पर ध्यान नी दे पाते कि क्या खा रहे हैं, ऐसे में जरूरी है कि आप मेर्श फिसल जासे सब्लेमें लें जो आपके लिवर को हेल्दी रहने में नॉर्मली अपना स्ट्रेस रहता है काफी लंबे टाइम से, जिसके वज़े से दीरे दीरे आपकी हल्स निटॉरेट हो रही है, याने कि आप कमजोर होते जा रहे हैं, तो हो सकता है लिवर की वज़े से हो, इसलिए आप लिवर को सपोर्ट करने वाली सप्लीमेंट्स ले स उमर की लोग, एक अडर्ट लोग से लिए, और एक चीज़ ठान रखे कि एक नुट्रासोटिकल सप्लीमेंट है, जो आपकी हल्स को सपोर्ट करेगा, कोई मेडिकेशन नहीं है, मैडिसिंस, अगर आपको एक्शल कोई बिमारी हैं लिवर, तो आप डॉक्टर से जरूर कंस